कि संस्था कोई लीगल राइट नहीं है उसके बावजूत पदब लगातार आश्रम में हश्चेप कर रहे हैं यह जितना भी आश्रम है यह स्वामी जी की अध्याति भूमी है यहां पर संत्मत के अधार पर उत्राधिकारी उन्होंने मुझे बनाया था तो उत्राधिकार मेर है कि लाखों लोग मुझे मांते हैं इसके अलावा मेरे पास दूसरे दस्तावेज भी हैं जो ट्रस्ट के जो दिवनें स्पिरिचल फांडेशन है उसमें मैं शेरोल्डर हूं इसके हिसाब से मालिकाना हग भी है मेरा पर यह जो नहोंने करा है वो पूरी तरह जाल साजी के का वैत कबशा और उसकितमाम संपत्ति को खुल आम हो यह रहे हैं और आश्रम संपत्त को arm नुक्सान पहुंजा रहे हैं तो हमारे आ यह है कि जो हैं जो अिक सानक मत का एसी किसी भी भूमी पर BE pap-9 किस तरह का काम ना किया जा y ठौरर सुर्ब शूरण उसको छोड़ दिया जाए उनका कहना है कि सवामी जी दोरा जो किमें उनको दीकए किसी बिचहत के नाय द्वारा तो स्वाविजी द्वारा उनको जो यह देजिए निस सु पिचानमें भी उसके आधार पर सीन दूसरी वसीयत की एग जो उननी की सेविकादैंप टीन मैं दोहजार तीरह तो वह वसीयत जादा कारगर होती है पर यह वह वसीयत है जिसके अधार पर स्वाणलता जी कह रही है जो उनको निशकाशित करने से पहले बनाई थी और उसको बदल दिया गया था अब आप क्या चाहते हैं यह कि स्वाणलता जी पूरी इमामदारी से सारी दुनिया के सामने संत्मत की आध्यात्म की इस जमीन से अपना कबजा वापिस लें और जो उन्होंने सरे आम 80-90 लाक रुपए के पेर रातो रात बेचे हैं उसका फॉरण जहें वह धनराशी या तो एसजिम साब किया कहीं भी वह जांच में वह वापिस करें और तब तक जब तक पूरी तर किसे वहां रहे हैं काम करें